नमस्कार सातियों स्वागत और अभिनंदन आप सभी का जिक्या कैप्शुल बाई असोक्षर में सातियों आज इस कैप्शुल के बारे में चर्चा करेंगे वो एक नाम है पर्थुराज कई बार जैसे पढ़ाते हैं तो लिकाते हैं पर्थुराज कछावा पर्थुराज शिशो दिया पर्थुराज चोहान और पर्थुराज राठोड़ तो अकसर कहते हैं सर इनके अंदर कंफ्यूज रहता है कि कोण से पर्थुराज के बारे में कोण से खाश बातें आपको याद रखनी है आईए कैपसुल के माधियम से शब दूर होगा आईए आज हमारा ये जो चैप्टर है ये बिल्कुल वही है आपके कि हमारे राजिस्तान में जो पर्थुराज हुए हैं वो कोण कोण से हैं और उनकी महतपुन बातें क्या है जो एक्जामिनर पूसता है देखें सबसे पहले चर्चा करेंगे साथियों पर्थुराज कछावा सबसे पहली बात याद रखिए यह आमेर के शाशक है शाशक बने थे पर्थुराज कछावा इनकी खाश बाते तीन ही है केवल एक तो यह आमेर के शाशक थे एक यह सांगा की साहिता के लिए आये थे खानवा के युद में 17 मार्च 1527 और उशी युद में मारे गए और तीसरे इनकी खास बात है इनके बारा पुत्तर थे इसलिए आमेर को बारा भागों में बांटा और आमेर को जो बारा भागों में बांटा उसे ही कहा गया है इतियास में बारे कोठडी विवेस्ता तो बारे कोठडी विवेस्ता खानवा युद और आमेर का जो शाशक है वो है आपके पर्थुराज कछावा नेक्स्ट अगला है सात्यों पर्थुराज राठोड याद रखे ये विकानेर का राजकुमार है शाशक कभी नहीं बना था पर्थुराज राठोड ये विकानेर का पहली बात तो याद रखे क्या है राजकुमार दूसरी बात इन्हें कहा जाता है इतियास में डिंगल का है रोश किसके दुवारा कहा गया एल पी टेशिटोरी दुवारा इन्हें इतियास में साहिते का जानकार होने के कान कहा गया है पिथल पातल है महरणा परताब पिथल है कौन पर्थुराज राठोड इसके अलावा अकबर के दुआरा इनको गागरोन की जागीर दी गई थी और उसी गागरोन के किल्ले में रहते वे वेली किसन रुकमनी की रचना की थी जो कि डिंगल बासा के अंदर लिखा गया गरंत है और ये दुरसा आड़ा ने इसे क्या का था याद रखेगा पांचव वेद उननीस स्वापुरान और करनल जेमस्टोड ने इसी पुस्त को क्या का था दस अजार गोडों का बल ये है बातें के वल पर्थुराज राठोड हाँ ये अकबर का दरबारी था विकानेर का राजकुमार डिंगल का हैरूश इतियास में पिथल गागरोन की जागीर औ नेक्स्ट है आपके प्र्थुराज शिशोदिया ये भी मेवाड का राजकुमार है याद रखेगा जिसे इतियास में कहा गया है उढवा राजकुमार तेजधावक होने के कारण इसके अलावा इन्होंने अपनी पत्नी तारा भाई के नाम पर जो अजे मेरू दुरुख था अजमेर में उसी का नाम बदल कर क्या किया था याद रखेगा तारा गड़ ये मेवाड का राजकुमार ये राठोड राजकुमार विकानेर का और ये कच्छा वाशाशक है आमेर का इनके बारे में इनके अलावा कभी नहीं पुछा गया है तो आपको क्यों यही बातें याद रखनी इसके अलावा और भी हैं अभी पर्थिराज इसके अलावा पर्थिराज हैं आपके चोहान और पर्थिराज चोहान तीन हुए हैं पर्थम दिवतिय और तिरतिय पर्थिराज चोहान जो पर्थम हैं उनको तो एक उपादी है परम भटारक महराजा अदिराज इन्होंने तुरकों को पराजित किया था इसलिए कहा जात और पर्थुराज पर्थम के ही पुत्तर थे अजे राज जिन्नोंने अजमेर बसाया था 1113 श्वी में वो पर्थुराज फर्ष्ट का पुत्तर है कौन अजे राज इनके बारे में तीन बातें खास है पर्थुराज दिवत्य के बारे में कोई खास बात है नहीं याद अपर गांगे के हत्या कर शाशक बना था कौन पर्थिराज दिवत्ये ये निसंतान था इसलिए पर्थिराज दिवत्ये के बाद में इनके चाचा शोमेश्वर शाशक बने और शोमेश्वर का ही पुत्तर है पर्थिराज चोहान तर्तिये इनके खास बातें तो क्या है 11166 के अंदर अहिल पाटन गुजरात और 1117 के अंदर ये शाशक बने प्रारम के अंदर इनका शाशक इनकी मम्मी ने चलाया था करपूरी देवी ने इतियास में इने दल पंगुल कहा गया विश्वे विजेता इनने उपादी धारन के थी राय पितोरा के क्योंकि दिल्ले में पितोरा गड बनाया और इनको एक उपादी है गारजिश पत्ति की अचुक निशानेबाज और इन्होंने तराइन के दो यूद किये थे पस्ट किया था 1191 के अंदर गोरी को प्राजित किया दूसरा 1191 के इसका एक मंत्री था जिसका नाम था हटड क्या नाम था हटड और इसी हटड ने याद रखेगा जीन माता का मंदिर बनाया था रेवाशा धाम शिकर यह आप मुझे बता दीजिएगा यह हटड किश परत्विराज का मंत्री था इतना तो बनता ही है चलिए आज के लिए इ नेवाद